हेलो दी स्टूडेंट्स, वेलकम बेक टो और्गिनाइज नॉलज चैनल और आज की जो वीटियो है बच्चो उसमें हम डिसकस करेंगे असेस्मेंट वक्षीट नमबर एट फोर क्लास टेंथ विशे हिंदी है और ये वक्षीट आपके लिए 18 अक्टूबर 2021 के लिए शेडू आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए तो नॉलेट स्टार्ट बच्चो अब तक आपने जाना कि साहित्य में भी एक ऐसा अंग है जिसकी अनुभुती अर्थार्थ महसूस करना तो हम करते हैं किन्तु वह हमें दिखता नहीं है यानि साहित्य हिंदी स साहित्य की अगर हम बात करें तो उसका एक ऐसा अंग है एक ऐसा घटक है जिसको हम केवल महसूस करती है ठीक है इसका ये पत्रक के माध्यम से हम व्याकरण साहित्य के उसी महत्यपूर्ण अंग रस को जानेंगे तो देखिए रस का मतलब क्या है कि जब हम कोई कवीता कहान नाटक उपन्यास आदि को पढ़ते हैं तो हमें कुछ अनुबती होती है कुछ महसूस होता है कुछ अच्छा लगता है पढ़ने में ठीक है और जो वो अच्छा लगता है जो हमारे मन को संतुष्ठी देता है जिसको पढ़के मजा आ जाता है वो क्या है वो आनंद की पाड़ते हैं उनको सुनते हैं तो कानों को अच्छा लगता है ठीक है और ये जो आनंद के अनुबुती होती है एक लै में चीज होती है जिसे आप सौंग सुनते हो सौंग सुनना अच्छा लगता है और अगर आपकी जो है जैसे उसके अंदर बहुत ही सुन्दर तरीके से लैबद तरीके से जो शब्द है उनको पिरोया हुआ होता है तो वो हमारे कानों को सुनने में अच्छा लगता है हमें एक असीम जो है शान्ती सी महसूस होती है तो वो चीज क्या है वो चीज जब हम साहिते की बात करते हैं तो उसको हम रस कहते हैं रस के अंग वो क्या है रस स्थाई भाव और वी भाव के बारे में जानेंगे और अभ्यास करेंगे तो यहाँ पर आब आपको कुछ जो है प्रशन दिये गए हैं जिनके आंसर आपको करने हैं निमलिकित प्रशनों के सही विकल्प के समुक बने गोले को पैंसिल या पैंसे भरिये तो देखे नमबर ए रस किसे कहा गया है आनंद की अनुभुती को रस कहा गया है जिसमें आनंद की अनुभुती होती है तो ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा आनंद की अनुभुती को क्या कहा गया है रस कहा गया है साहित को पढ़ने को सुनने को जो है इसमें सुनने में जब आनंद की उसको हम रस कहेंगी clear next देखिए रस के 4 अंग होते हैं कौन-कौन से अंग होंगे रस के स्थाई भाव है, वी भाव है अनूबुति या संचारी भाव B option दिया गया है स्थाई भाव वी भाव, अनूबाव और संचारी भाव C दिया गया है स्थाई भाव, वी भाव, आलंबन और संचारी भाव and option D है स्थाई भाव, वी भाव, उद्धीपन और संचारी भाव तो इसका सही answer आपका B जो है इसका right answer हो जाएगा अभी हमने उपर पढ़ा इसके चार रंग कौन से हैं स्थाई भाव, वी भाव, अनुभाव और संचारी भाव है B जो है इसका right answer हो जाएगा प्रशन तीन है जिसका आलंबन या सहरा पाकर स्थाई भाव जो है वो जगते हैं वो क्या कहलाता है तो जिसका आलंबन या सहरा पाकर स्थाई भाव जगते हैं उसको हम क्या कहते हैं? उसको आलंबन विभाव कहते हैं B जो है इसका राइड आंसर हो जाएगा option में आपको धिपन विभाव, अनुभाव, संचारी वाव भी दिये गई है लेकिन जिसका सहारा पाकर स्थाई भाव जगते हैं उसे आलंबन विभाव कहा जाता है उसका इबाद देखे नेक्स्ट रैप प्रशन चार मनोगत यानि मन में उत्वन भाव को व्यक्त करने वाली शारिरिक प्रक्रिया क्या कहलाती है स्थाई भाव कहलाती है वी भाव कहलाती है अनु भाव कहलाती है यानि मन में जो भाव को व्यक्त करने के लिए मन के अंदर भाव होती है उसको हम एक सारिरिक प्रक्रिया के द्वारा जब उसको व्यक्त करती है उसको हम अनु भाव कहेंगे C जो है इसका राइड आंसर हो जाएगा C इसका क्या होगा बच्चो ये सही विकल्प रहेगा नेक्स देखिए प्रशन पांच है जिन व्यक्तियों या प्रस्तितियों को देखकर स्थाई भाव पुष्ट होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है तो जिन वस्त्वों या प्रस्तितियों को देखकर स्थाई भाव पुष्ट होती हैं उन्हें संचारी भाव, आलंबन विभाव, अनू भाव या उद्धीपन विभाव कहा जाता है तो उसको क्या कहा जाता है उसको उद्धीपन विभाव कहा जाता है D जो है इसका सही आंसर हो जाएगा Question number 6 है स्थाई भाव के उद्धीपन कारण को डैश कहा जाता है स्थाई भाव, विभाव, अनूभाव और संचारी भाव तो स्थाई भाव के उद्धीपन कारण को विभाव कहा जाता है B जो है इसका सही आंसर आपका रहेगा Next देखिए Question number 7 है विभाव जो मन में स्थाई रूप से स्थापित होते है उनको क्या कहा जाता है तो विभाव जो मन में स्थाई रूप से होते है उनको अनूभाव कहते है विभाव कहते है स्थाई भाव कहते है संचारी भाव कहते है सही आंसर आपका B हो जाएगा उनको हम क्या कहते हैं, उनको हम स्थाई भाव कहते हैं, ठीक है, next question number 8 है, अनुभाव की कुल संख्या कितनी है, तो अनुभाव जो है, उनकी कुल संख्या कितनी है, उनकी कुल संख्या 6, 8, 10 और 11 है, तो उनकी कुल संख्या है 8, बी जो है, इसका सही आंसर हो जाएगा, next है, question Q9 के अगर हम बात करें, श्रिंगार रस का स्थाई भाव होता है, तो श्रिंगार रस का स्थाई भाव उत्सा होता है, रती होता है, निर्वेद या ममता होता है, तो श्रिंगार रस का जो स्थाई भाव होता है, वो रती होता है, B जो है इसका right answer हो जाएगा, 9th का answer हो यह question number 10 है, शांतरस का स्थाई भाव जो है, वो क्या होता है, तो जो शांतरस है, उसका स्थाई भाव, option A उत्सा, option B निर्वेद, option C है हाश्य, and option B है शोक, तो इसका स्थाई भाव जो होगा, वो हो जाएगा, निर्वेद, clear है, B जो है, इसका सही आंसर हो जाएगा, इस तरह से आपको ये वक्षीट अपनी कॉपी में कर लेनी है और हम एक बार अगर इसके आंसर देखें तो first का आंसर जो है क्या रहेगा देखें साहिते में रस किसे का गया है आनद की अनुबती को A हो जाएगा second का आंसर आपका B रहेगा third का आंसर आपका B रहेगा fourth का आंसर आपका C रहेगा fifth का आंसर जो रहेगा आपका fifth का आंसर आपका D रहेगा उद्दीपन विभाव next देखिए question number six है question number six स्थाई भाव के उद्वोदक कारण जो है उसको क्या कहा जाता है उसको विभाव कहा जाएगा Q7 का अंसर आपका B रहेगा Q8 का अंसर B रहेगा Q9 का अंसर आपका B रहेगा Q10 का अंसर जो आपका रहेगा वो आपका B रहेगा तो यह थी आपके आज की हिंदी की assessment worksheet I hope सभी students को यह clear है बच्चो कोई भी doubt है आपको लगता है कुछ नहीं समझाया तो आप comment section में comment करके पूछ सकते हो वीडियो अच्छी लगे तो please like कर दीजिए share कर दीजिए और channel को subscribe कर लीजिए so thanks for watching मिलते हैं next video में next worksheet के साथ take care bye bye